नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं, अगर आपके पास यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का बैंक अकाउंट है और आप अपने बैंक अकाउंट में आधार कार्ड नंबर लिंक करना चाहते हैं तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आधार कार्ड लिंक कैसे करते हैं, इसका पूरा प्रोसेस यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर कोई भी एक ब्राउज़र ओपन करेंगे, इसके बाद टाइप करेंगे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यूनियन बैंक ऑफ इंडिया इस तरह से टाइप करना है। इसके बाद आपको सर्च करना है, जिसके बाद आपके सामने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट फर्स्ट नंबर पे आ जाएगी। आपको इसी फर्स्ट वेबसाइट को यहाँ से ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई करना होगा, तो यहाँ पे वेरीफाई किया जा रहा है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना होगा, जिसके बाद यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है और हमारे सामने ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक पॉपअप मैसेज मिलता है, यहाँ पे आपको हिंदी या फिर इंग्लिश में से लैंग्वेज को सिलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पे हम इंग्लिश को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद वापस आपके सामने इस वेबसाइट का होम पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको अपने बैंक अकाउंट में अपना आधार नंबर लिंक करना है, तो यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइन यानी कि मेन्यू का आइकन है ये दिखाई देगा। आपको इस मेन्यू वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे बैंकिंग सर्विसेज आ जाएगी। यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आप देखेंगे अप्लाई ऑनलाइन, आपको अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद वापस थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लिंक योर आधार नंबर। आपको यहाँ पे लिंक योर आधार नंबर वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आधार नंबर रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसे आपको सही से फिलअप करना है। इस फॉर्म को आप कैसे भरेंगे आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट नंबर जो कि पंद्रह डिजिट का होता है उसको आपको सबसे पहले यहाँ पे फिलअप करना है। इसके बाद उसी अकाउंट नंबर को आप यहाँ पे नीचे री एंटर के अंदर दोबारा फिलअप करेंगे। इसके बाद नेम ऑफ अकाउंट के अंदर आपको अकाउंट होल्डर का नाम यहाँ पे फिलअप करना है। इसके बाद आपको अपनी आधार डिटेल यहाँ पे फिलअप करनी है, जैसे कि सबसे पहले आपको अपने आधार कार्ड के बारह डिजिट नंबर यहाँ पे फिलअप करने हैं। इसके बाद उसी आधार कार्ड नंबर को आप यहाँ पे दोबारा री एंटर करेंगे नीचे वाले बॉक्स में। इसके बाद name as per aadhaar card, जो आपका नाम आधार कार्ड पे है वह नाम आप यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स को फिलअप करना होगा, जैसे कि आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिलअप करना है जो कि आपके बैंक अकाउंट से रजिस्टर्ड है। इसके बाद आपको एक अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे फिलअप करनी है और इसके बाद आपका ये फॉर्म भर के तैयार हो जाएगा। अब आपको इस फॉर्म को सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपका आधार कार्ड नंबर आपके बैंक अकाउंट से चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर लिंक हो जाएगा। यहाँ पे आप जैसे ही सबमिट करते हैं तो आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे सबमिट हो जाती है और रिक्वेस्ट सबमिट होने के बाद आपको चौबीस से अड़तालीस घंटे तक का वेट करना है, जिसके बाद आपका यूनियन बैंक में आधार कार्ड नंबर लिंक हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अपना आधार कार्ड नंबर लिंक करवा सकते हैं। दोस्तों यही था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।